आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस question में हमें दिया है इन थायो-sulphuric acid मतलब थायो-sulphuric acid के बारे में आपे statements यह हो है मैं सही statement बताना है तो थायो-sulphuric acid जो होता है होता है H2S2O3 और इसका जो structure होता है हो ऐसा होता है तो अब हम देखने है पहला statement बोला है Each sulfur atom is in identical oxidation state तो यहां पे बोला है कि Sulfur atoms है ऐसा are identical oxidation state मेें होता है तो यह statement गलत हो जायेगा जो यहवाला sulfur atom है उपर वाला वो 0 oxidation state में तो यह वाला 0 oxidation state में यह वाला sulfur atom है वो इस oxygen के वाज़े से plus 1 और इसके कारण और इसकी कारण ब्लस 2 तो यहां पर एक जो sulfur atom है वो 0 में है और दूसरा वाला है प्लस 4 oxidation state में तो दोनों जो sulfur atom से वो identical oxidation state में नहीं है तो यह statement गलत हो जाएगा फिर there is a S double bond S linkage present तो यहां पर S double bond S है तो यह वाला जो option है वो सही हो जाएगा यह बोल रहा है कि यहां पर S double bond S linkage है तो भी option सही हो जाएगा उसके बाद बोला है one S atom is in plus two oxidation state and the other S atom is in plus four तो एक zero में है और एक plus four में है तो यह statement भी गलत हो जाएगा इसमें बोला है कि एक plus two में एक plus four में है तो C option गलत हो जाएगा there is only one replaceable hydrogen atom तो यहां पर दो replaceable hydrogen atom है जो OH ग्रूप में जो hydrogen atom होता है वो replaceable hydrogen atom होता है किसी भी acid में क्योंकि अगर base आता है तो यही वाला hydrogen atom जाता है तो यह replaceable hydrogen atoms है तो यह वाला स्टेट्मेंट भी अलत हो जाएगा तो फाइनली जो सही स्टेट्मेंट है वो सिर्फ बी स्टेट्मेंट है क्लासिक स्टेट्मेंट से लेके NEET IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट का भरोसा आज ही डाउनलूट करें डाउटनेटा यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आट 400 400 चार्स उपर